Hello friends, welcome back to my YouTube channel live life with Rachna. तो आज जब मैं उठी हूँ ना, सुबह साढ़े छः बजे का टाइम है ये, तो इतना ज़्यादा फॉग था, बहुत ही घना कोहरा था बाहर, कुछ भी नहीं दिख रहा था। मैंने ये जब शूट किया, ये पास से थोड़ी सी बिल्डिंग दिख रही है और नीचे जो गाड़ियाँ खड़ी रहती हैं, कार वगैरह, वो कुछ भी नहीं दिख रहा था, इतना ज़्यादा घना कोहरा था आज और ठंडा भी बहुत था। तो ये आज का वीडियो ना चौदह तारीख का है, यानी कि Makar Sankranti वाले दिन का है। तो Makar Sankranti की आप लोगों को फिर से एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज मैं क्या-क्या करती हूँ मैं पूरा शेयर करूँगी, किस तरह से आ, मनाती हूँ और क्या बनाती हूँ खाने में, तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। आज के वीडियो में बने रहिए। तो यहाँ पर देखिए, और हमारे ना चिड़िया गिलहरी भी नहीं दिखते हैं जब इतना ज़्यादा फॉग होता है, थोड़ी सी देर से निकलेंगे वो लोग भी। तो यहाँ मैंने सबसे पहले तो चाय चढ़ा दी है, तो चाय पहले पीऊँगी, उसके बाद फिर देखती हूँ कि क्या-क्या होता है सारे दिन। और बने रहिए मेरे ब्लॉग में, और मैं सब कुछ यहाँ पर शेयर कर रही हूँ आज का दिन। चाय यहाँ बिल्कुल तैयार हो गई थी, तो सबसे पहले मैं बैठकर चाय पीऊँगी, इसके बाद देखती हूँ। तो हमारे यहाँ ना Makar Sankranti वाले दिन मूंग की दाल से बनी हुई डिश ज़्यादातर बनाई जाती है, जैसे कि खिचड़ी हुई उसकी, और पकौड़े जो होते हैं मूंग की दाल के, या मगौड़े उसको बोलते हैं, यूपी में मगौड़े बोलते हैं, मैं यूपी से ही बिलोंग करती हूँ, तो वहाँ पर ये ज़रूर बनते हैं, हर घर में बनते हैं। तो बस मैं किचन में आ गई थी। तो मेरे मायके में मतलब बनते हैं, ससुराल में दही और चिड़वा खाया जाता है। तो मुझे दोनों चीज़ें पसंद है और मगौड़े ज़्यादा पसंद है क्योंकि मैं बचपन से खाए हुए हैं, तो मैं बनाती हूँ ज़रूर। और दही चिड़वा भी बहुत ज़्यादा पसंद नहीं, पर थोड़ा सा ज़रूर खाती हूँ क्योंकि खाया जाता है। और यहाँ पर ना मूंग की दाल छिलके वाली होती है, जिसको मैंने भिगो दिया था रात में, आप लोगों के साथ मैंने पिछले ब्लॉग में शेयर किया था। तो रात भर भीग जाती है, सर्दी का दिन है, और गर्मियों में तो तीन चार घंटे में ही अच्छे से भीग जाती है, फूल जाती है। तो यहाँ दरदरा पीस लेना है दाल को, और ये चटनी की तैयारी है।
तो हरे धनिए की चटनी इसके संग बहुत अच्छी लगती है। तो इसमें मैं हरा धनिया, टमाटर, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च ये सब चीज़ें ज़रूर डालती हूँ। साथ ही इसमें थोड़ा सा आंवला भी डाल सकते हैं, पर आंवला मैं जूस पी लेती हूँ, इसलिए मैं ना इसमें नहीं डालती हूँ, फिर बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसलिए नहीं तो वैसे आप डाल सकते हैं। काला नमक है, सफ़ेद नमक और चीनी है और थोड़ा सा कच्चा जीरा होता है वो डालती हूँ। बस यहाँ ग्राइंड कर लिया, देखिए कितना अच्छा रंग आया। और ये मगौड़े में मैं गोभी थोड़ा सा घिस कर या महीन महीन चॉप कर कर प्याज और एक आलू ये ज़रूर डालती हूँ। तो दाल को ना थोड़ा सा फेंट लेना होता है यहाँ पर, अच्छी बनती है उससे, और नहीं तो आप सीधे बनाएंगे तो थोड़ा सॉलिड होने का डर रहता है, फिर वो अच्छे नहीं लगेंगे, और फेंट लेने से अच्छे से फोके हो जाते हैं। तो यहाँ गोभी, प्याज और आलू मिला दिया था बिल्कुल महीन चॉप करके। फिर इसमें कुछ मसाले जाते हैं, जैसे कि धनिया है, धनिया का पाउडर और हल्का सा गरम मसाला, चाट मसाला और लाल मिर्ची का पाउडर, ये सभी डाल सकते हैं। हींग इसमें ज़रूर डालती है, वो अच्छी लगती है और अच्छी भी रहती है डाइजेशन के लिए। तो हरा धनिया है, नमक है, बस ये सब चीज़ें यहाँ पर डालकर इसको मिक्स कर लूँगी। तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाली थी क्योंकि चटनी में काफ़ी तेज़ थी, वो तीखी थी मिर्ची, इसलिए फिर मैंने इसमें स्किप कर दी। और बस अभी यहाँ पर अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। और मैंने कढ़ाई में चढ़ाया था सरसों का तेल, तो सरसों के तेल में ही भजिया होती है तो अच्छी लगती, कोई भी पकौड़े होते हैं तो भी सरसों का तेल ही मैं आ, बनाती हूँ उसी में। तो यहाँ चढ़ाकर गरम कर लिया था और बस इसमें इस तरह से डालते जाएंगे, सेक लेंगे इसको। तो इसको बहुत गोल नहीं करना है शेप में, ऐसे ही हाथ से छोड़ देने हैं, तभी ये अच्छे बनते हैं। और नीचे जब ये हल्के से सिकने लगे तभी पलटना है इसको, उससे पहले इसको नहीं छूना है, कलछी नहीं लगानी है। तो ये जब थोड़े से नीचे से सिकने लगे तब इसको पलट देना है सावधानी से, और इसको अच्छा सा रंग आने तक सेक लेना है, चलाते रहना है बीच में, और फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है, हाई नहीं करना है और पूरा लो पर भी नहीं सेकना है, नहीं तो ये तेल बहुत पी जाएंगे। तो मीडियम ही रखनी है आंच को। और देखिए ये बिल्कुल अच्छा सा जब कलर आ जाए तब इसको निकाल लेना है गोल्डन ब्राउन होने पे। तो ये यहाँ पर सिक गए थे तो मैं निकाल लेती हूँ एक टिश्यू पेपर पर। तो ये सुबह सुबह ही बनते हैं और ब्रेकफास्ट में यही सब लोग खाते हैं, चाय के संग अच्छे लगते हैं। वैसे इसको ना अगर चाय नहीं लेनी है तो दही के संग भी अच्छे लगते हैं। ये जैसे मूंग दाल के एक वो राम लड्डू बनते हैं ना, दही के संग खाए जाते हैं, उसी तरह ये भी अच्छे लगेंगे।
तो मैं यहाँ दिखा रही हूँ कि कितने क्रिस्पी हैं ऊपर से और अंदर से एकदम फोके होते हैं। और ये जो प्याज मीठी मीठी सी लगती है ना तो ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगते हैं। तो बस ये इस तरह मैंने यहाँ पर सारा जितना पीसा था सेक लिया है। तो हमारे यहाँ तिल का भी बनता है, इसकी खिचड़ी भी बनती है, पर अभी क्या बन पाता है आगे आ, बताती हूँ, देखिएगा। तिल के लड्डू तो मैंने कल ही बना लिए थे और खिचड़ी बनानी है तो मन करेगा तो बनाऊँगी और नहीं तो फिर रात में बनेगी, लंच में अगर नहीं हुआ यही काफ़ी हो जाता है। बस यहाँ पर निकाल लिया था मैंने, तो सबने खाए, अच्छे लगे थे, काफ़ी टेस्टी थे और हरी चटनी है तो सब यहाँ पर सिक कर तैयार हैं बिल्कुल। तो इस तरह से ना आ, आप लोग भी ट्राई करिएगा, जिसने अगर नहीं बनाए हों तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, काफ़ी अच्छे लगते हैं ये। और जो बनाता है तो उसे तो मालूम ही होगा कि कितने टेस्टी होते हैं मूंग दाल के मंगोड़े। तो बस यहाँ पर खाए मैंने और खिलाए घर में। तो हरी चटनी इसके संग बहुत ज़्यादा मस्ट है बिल्कुल बनानी। और बस देखिए फिर क्या हुआ, अचानक से प्लान बन गया हम लोगों का दिल्ली सरोजनी नगर जाने का। तो सारा काम फिर ना मैंने छोड़ दिया घर में और जो भी बनना था जो होना था वो तो कुछ हुआ नहीं और हम लोग चल दिए सरोजनी नगर। काफ़ी दिन से प्लान कर रहे थे पर नहीं हो पा रहा था, छुट्टी का दिन था, संक्रांति की छुट्टी थी, तो बस ये सोचा कि आज ही निकल लेते हैं। तो बस अचानक से ही प्लान बन गया और हम लोग फिर निकल लिए थे सरोजनी नगर। तो यहाँ पर ना सबको मालूम ही होगा जो भी है इधर दिल्ली एनसीआर के कि इधर बहुत ही सस्ता मिलता है, कई चीज़ें बहुत अच्छी होती हैं, विंटर कलेक्शन बहुत अच्छा होता है। तो हम लोग ना मेट्रो से गए थे और मेट्रो से काफ़ी आसान रहता है जाना। हालांकि भीड़ बहुत ज़्यादा थी क्योंकि छुट्टी होती है तो सभी फिर निकल ही लेते हैं। तो मेट्रो से हम लोग पहुँचे थे और उसके बाद फिर किया था ऑटो, तो ऑटो से हम लोग पहुँचे हैं सरोजनी मार्केट, सरोजनी नगर का। तो काफ़ी फेमस मार्केट है यहाँ का ये का, और बहुत चीप दाम होते हैं यहाँ पर, पर चीज़ कई बार अच्छी मिल जाती है और कुछ चीज़ें थोड़ी सी कम अच्छी होती हैं। ज़रूरी नहीं कि सब कुछ ही अच्छा होता है, क्वालिटी सबकी अच्छी नहीं होती है, पर कुछ चीज़ें बहुत अच्छी मिल जाती हैं। कोट है, जैकेट है, बहुत कुछ होता है। काफ़ी अच्छा कलेक्शन था अभी विंटर का, तो सोचा चलो देख लेते हैं चल के वहाँ भी।
तो आ, मैंने ली है, कई चीज़ें ली थी, आपको आ, अगले किसी व्लॉग में शेयर करूँगी, नेक्स्ट में करूँगी कि नहीं ये नहीं मैं श्योर कह सकती। अभी ठंडा बहुत है, फिर मैं आपको पूरा दिखाऊँगी अच्छे से। थोड़ा सा मौसम ठंडा कम हो जाने दीजिए। तो यहाँ पर देखिए दाम तो सभी लगे हुए हैं, काफ़ी चीप होता है, इतना ज़्यादा कि कोई सोच भी नहीं सकता। स्वेटर होते हैं यहाँ पर दो सौ में, डेढ़ सौ में, कुछ चीज़ें तो पचास में, अस्सी में इस तरह भी होती हैं। तो स्वेटर है, कोट है, जैकेट है, स्टॉल होते हैं और सूट्स होते हैं, कुर्ते होते हैं, बूट्स मिलते हैं, काफ़ी चीज़ें मिल जाती हैं यहाँ पर अच्छी। तो अगर आपको जैसे शौक़ पूरा करना है, कई बार क्या होता है कि बहुत चीज़ें महंगी आप हर कलर में नहीं ले सकते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा चीप मिल जाता है, तो आप फैशन कर सकते हैं, शौक़ पूरा कर सकते हैं। तो मुझे तो कोई इसमें वो नहीं है कि अगर सस्ता है तो भी ले लेती हूँ, महंगा भी कभी पसंद आता है तो वो भी ले लेती हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, पसंद आनी चाहिए। और यहाँ बैग भी मिलते हैं खूब अच्छे, काफ़ी अच्छे निकलते हैं कई बार तो, कई बार लेकिन कुछ चीज़ें बहुत ही बेकार भी निकल जाती हैं। तो थोड़ा सा सोच समझ कर ही यहाँ पर लेनी चाहिए चीज़। ऐसा नहीं है कि सस्ती है तो कुछ भी ले लो, भर लो, तो वो तो बेकार ही रहता है, पैसा तो जाता है उसमें भी, वेस्ट होता है। तो सोच कर ही लेना चाहिए, क्योंकि है ना धीरे धीरे डेढ़ सौ दो सौ भी आप अगर करते रहेंगे तो उसमें भी बहुत ज़्यादा फिर खर्च हो जाते हैं और चीज़ बिल्कुल मतलब की नहीं होती, तो उससे क्या फ़ायदा वेस्ट करने से। और ये ब्लू मुझे स्वेटर बहुत अच्छा लग रहा था, ये मैंने लिया है, तो आपको घर में दिखाऊंगी जाके। बस यही एक खुले में होता है और थोड़ा सा ऐसा कई बार लगता है यूज्ड है क्या है पता नहीं, घर जाके ना धोना होता है इसको। मैं तो सब कुछ जो भी ले जाती हूँ पहले अच्छे से वॉश करती हूँ। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिसको ड्राई क्लीन भी कराना पड़ सकता है, वो हो सकता है डिफेक्ट का भी हो सकता है, क्योंकि अब इतना चीप है तो कुछ ना कुछ तो उसमें होगा ही, तभी इतना मिल रहा है। और ये डेनिम में भी कई चीज़ें थी यहाँ पर, और ये ज्वेलरी भी बहुत होती है। तो पहले तो मैं बहुत लेती थी, अब ना ये सब मैंने बिल्कुल बंद कर दिया है लेना। बहुत कलेक्शन भी हो गया, मन भी नहीं करता लेने का। तो बस आ, मेरा तो संक्रांति का दिन इसी तरह से निकला, जो भी प्लानिंग की थी वो तो हुई नहीं, और यहाँ हम लोग आ गए। तो ऐसे कई बार हो जाता है, कुछ सोचो और कुछ होता है, पर यह भी अच्छा है, कई दिनों से हम सोच रहे थे आने का, तो हमने छुट्टी का यूटिलाइज़ कर लिया है और यहाँ पर सारा देख लिया है, जो भी चीज़ें लेनी थी वो ले ली हैं। शाम को जाके घर में कुछ बनाऊंगी। तो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है ब्लॉग तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक।